हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? देखिए, आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे, मुझे लगता है हर एक इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो में जरूर होगा और इसने लोगों को सुपर से ऊपर का रिटर्न भी दिया है। और अब स्टॉक स्प्लिट होने के बाद स्मॉल इन्वेस्टर की पकड़ में वो वापस से आ चुका है, जो महंगा होने के कारण नहीं ले रहे थे। क्या आप बता सकते हैं मैं किस शेयर की बात कर रहा हूं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखते हैं कौन है सुपर फास्ट जो जवाब देते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही, हम बात कर रहे हैं DIXON TECHNOLOGIES की, एक ट्रू मल्टी बैगर जिसके ऊपर मैंने कितनी बार वीडियो बनाई है ये मुझे खुद काउंट नहीं होगा कि कितनी बार मैंने आपको रेकमेंड किया है। तो अब इसमें एक बड़ी प्यारी सी चीज आती है कि अगर आप लोगों के पोर्टफोलियो में होगा भी ना, तो शायद आप लोग ज्यादा दिन होल्ड नहीं कर पाए होगे। पता है कारण क्यों? कंपनी से दोस्ती नहीं होना, कंपनी के प्रोजेक्ट किस तरीके से आ रहे हैं, कंपनी किस तरीके से प्रोजेक्ट को कैसे हैंडल कर रही है वो पता नहीं होना। तो आज हम इन सारी चीज़ों को जानेंगे जिससे आप ये समझ पाएं कि होल्ड करूं या ना करूं, अगर आप नए हैं तो इन्वेस्ट करूं या ना करूं। और वीडियो का लास्ट पार्ट सबसे आई ओपनर होगा, क्योंकि उस लास्ट पार्ट को मैंने सिर्फ डिक्सन के हिसाब से नहीं, आप सब भाइयों के हिसाब से रखा है। क्योंकि मैक्सिमम टाइम कभी कोई पूछते हैं मैं डिक्सन को होल्ड करूं, तो कभी कोई पूछते हैं रिलायंस को होल्ड करूं, कभी कोई स्टॉक, कोई कभी कोई स्टॉक। तो वो लास्ट पार्ट एक आपके लिए ट्रू आई ओपनर होगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग हों चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें, क्योंकि रात के साढ़े आठ बजे का शो तभी तो देख पाओगे और वहां से दो तीन ट्रेड मिलेंगे तो पैसे कमा पाओगे। और साथ में ट्विटर, Telegram किसी भी ब्रेकिंग न्यूज के लिए। तो चलिए समझते हैं कंपनी का वर्किंग मॉडल कैसे क्या है। 1993 में शुरू हुई लीडिंग इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में आती है। 1994 में कलर टीवी का मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट किया। कंपनी में पोटेंशियल था, एकदम क्लियर विजन था। इसको लेते हुए जैसे जैसे समय बीतता गया ये कंपनी इलेक्ट्रॉनिक के सारे सेगमेंट में पैर पसारना शुरू कर दी और बहुत जल्दी एक होम ग्रोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में ट्रांसफॉर्म हो गई। अब ये कैसे? तो ये ऐसे कि आज के डेट में आप देख लो, होम अप्लायंस हो, लाइटनिंग हो, मोबाइल फ़ोन हो, सिक्योरिटी डिवाइसेस हो, हर जगह ये छाए हुए हैं। अब आप कहेंगे कि ये तो हमें पता था, कुछ नया बताएं, राइट? तो चलिए नया भी बता देते हैं। नया ये है कि इनका एलईडी जो टेलीविज़न है वहाँ उसके कंपोनेंट्स में 50% का मार्केट शेयर है, वॉशिंग मशीन के कंपोनेंट्स में 43% का मार्केट शेयर है, एलईडी सीएफएल लाइट कंपोनेंट में 39% का मार्केट शेयर है। अगर इनके रेवेन्यू को आप आओगे ना और रेवेन्यू में सेगमेंट ब्रेकअप करोगे तो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स से 48% आ रहा है, सिक्योरिटी सिस्टम से 5% आ रहा है, मोबाइल फ़ोन से 12% आ रहा है, होम अप्लायंसेस से 9% आ रहा है, लाइटनिंग प्रोडक्ट से 26% आ रहा है। और वहाँ पे प्रोडक्ट अगर ब्रेकअप कर लो तो एलईडी टीवी में 54%, वॉशिंग मशीन में 11%, एलईडी बल्ब में 24%, अदर्स में 11%। अब यहाँ पे एक चीज़ गौर करना, यहाँ पे रेफ्रिजरेटर मिसिंग है और वॉशिंग मशीन में 11% ही क्यों है, ये भी मिसिंग है। ये है वो चीज़ जो आपको स्पेशल और ख़ास बनाएगी वीडियो के लास्ट तक। अगर ये आपको पता ना हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है ऐसे डेटा को कलेक्ट करने में। अब आप सोच रहे होंगे कि इतना पोटेंशियल कैसे, कौन कर रहा है फंडिंग, करेक्ट है? तो वहां पे नाम आता है मोतीलाल ओसवाल का, जिन्होंने 8 साल पहले कंपनी को मेजर प्राइवेट इक्विटी फंडिंग की थी। अब यहां पर अगर इनके फाइनेंशियल को आप देखें तो आप इनके फाइनेंशियल को देख लो तो फाइनेंशियल लगातार इनका जो नेट इनकम है वो बढ़ता जा रहा है, मार्केट शेयर बढ़ता जा रहा है, higher than industry net income है, higher than industry revenue growth है। वहाँ पे अगर आप इनके होल्डिंग्स पे आप नज़र रखो तो होल्डिंग में पाओगे कि Mutual fund ने ज़रूर अपनी होल्डिंग्स को काफ़ी अच्छा खासा हल्का किया है, लेकिन एफ I I twenty percent के अराउंड में अपनी होल्डिंग्स को मेंटेन करके बैठे हुए हैं। ये एक सबसे ध्यान देने वाली बात है। अब आते हैं इन चीज़ों के अलावा कि फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट क्या है। तो जैसा कि डिक्सन इंडिया की second largest electronic maker company है, वहां पर इनके ग्रोथ हिस्ट्री में बिग ऑर्डर्स ने इनका साथ दिया। बिग ऑर्डर्स कहां से, कैसे, यही वो चीज़ है जहां से आप किसी स्टॉक को होल्ड करके मोटा कमा सकते हो, क्योंकि अगर ऑर्डर हिस्ट्री हमारे हाथ में हो ना हर कंपनी की कि किस तरीके से ऑर्डर मिल रहे हैं, वो किस तरीके से एग्जीक्यूट कर रहे हैं, तो आप बड़ा मुनाफा कमा सकते हो। और ये नहीं पता होने से स्टॉक थोड़ा सा भी चलता है तो हमें तो हमें लगता है बहुत रैली हो गई और हम निकल जाते हैं। तो इनकी झोली में जो ऑर्डर है वो नोकिया से है, मोटोरोला से है, इसके अलावा इंटेक्स, लॉयड, नोकिया, तोशिबा के स्मार्ट टीवी से भी है। तो यानी हर जगह से ऑर्डर हैं। और अगर मोटा-मोटा बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक्स के मैक्सिमम कंपनी जिनके प्रोडक्ट्स हम घर में यूज़ करते हैं, ऑलमोस्ट सारे इनके क्लाइंट हैं, सारे इनके क्लाइंट हैं। अब यहाँ पर कंपनी को जो फ़ायदा मिला वो आत्मनिर्भर भारत के मोदी जी के सपने से मिला, चाइना विरोधी एक्शन, क्योंकि भारत टेक्नोलॉजी को बाहर से इंपोर्ट नहीं करना चाहता था, वो चाहता था सब अंदर बने, सब अंदर बने, और उसका धीरे-धीरे इम्पैक्ट दिखा, जहां पर पीएलआई स्कीम से फ़ायदा हुआ, 100 करोड़ का इन्वेस्टमेंट का उसमें प्लान कर रही है, 20 million per annum smartphone phone unit ये स्टार्ट करने वाले हैं। साथ ही इनकी प्लानिंग ये है कि आने वाले दिनों में 60% फ़ोन को ग्लोबल मार्केट में एक्सपोर्ट करें, एक्सपोर्ट करें, जिसके लिए ऑलरेडी ये मोटोरोला से साइन कर चुके हैं। ध्यान से सुनते जाइएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक के साथ साथ जो ये कंपनी है टीवी वगैरह के स्पेयर पार्ट्स भी बनाती है, तो इनके क्लाइंट की लिस्ट में चाहे आप सैमसंग ले लो, Xiaomi ले लो, फ्लिपकार्ट ले लो, सब आ रहे हैं। और कंपनी अपने प्रोडक्शन बूस्ट करने के लिए अपने करंट 5.5 मिलियन यूनिट वाले कैपेसिटी को बढ़ाकर 7 मिलियन करने जा रही है। अब आते हैं इनके सबसे बड़े मास्टर स्ट्रोक पे, काम यही नहीं रुकता है, जो है लैपटॉप, टैबलेट, डेस्कटॉप के सेगमेंट में खेल। अब कंपनी हार्डली कोई इनका कॉम्पिटिटर है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ मैक्सिमम जो होता है वो इंपोर्ट है। अब ऐसे में जहाँ पीएलआई स्कीम के अंदर 5000 करोड़ का इंसेंटिव सरकार दे रही है, इस सेगमेंट में ये क्यों ना दाव खेले जहां पे कॉम्पिटिटर भी नहीं है, इतना बड़ा पीएलआई स्कीम भी है और कंपनी धीरे-धीरे अच्छे तरीके से परफॉर्म कर पा रही है, तो ये इनका ही जॉनर है, तो ये आराम से कर पाएंगी और इन सब चीज़ का पूरा फायदा इनको यहाँ पर मिल रहा है। और साथ में लो कॉस्ट जो टैबलेट है उसका एजुकेशन सेक्टर में बम्पर डिमांड है दोस्त, बम्पर। तो ये सब चीज़ मिलके यहाँ इनको फ़ायदा हो रहा है। साथ में एलईडी बल्ब की बात करें तो करंट में ये 250 मिलियन एलईडी बल्ब प्रोड्यूस करते हैं, जो कि इंडियन कंजप्शन का ओनली 44% है। यानी एलईडी बल्ब मार्केट को देखें तो यहाँ दो ही लीडिंग प्लेयर हैं, एक है इंडिया, दूसरा है चाइना, और चाइना विरोधी के कारण फाइनली वापस से बेनिफिट इसी को। अब अगर इनके फ्यूचर प्लान को जाने तो मैंने कहा था एक वॉशिंग मशीन की बात की थी, वॉशिंग मशीन में इनका मार्केट कम है, तो ये अब फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में आने वाले हैं फाइनेंशियल ईयर 2022 में, और साथ में रेफ्रिजरेटर में आने वाले हैं फाइनेंशियल ईयर 2023 में, यानी इनके कंपोनेंट हर जगह आएंगे। साथ में इनका जो एलईडी लाइटिंग है वो ग्लोबली लेवल पे बहुत ही बिग अपॉर्चुनिटी है जिसको ये भुनाना चाहते हैं। साथ में ये लार्ज इंटरनेशनल रिटेल चेन से एक्सपोर्ट के लिए डिस्कशन कर रहे हैं, लिंक सेट कर रहे हैं कि चीज़ें बेहतर हो सके। और साथ में कम, जैसा कि मैंने बताया कि सारे बड़े ब्रांड ही इनके क्लाइंट हैं, तो चीज़ें तो अच्छी हैं, बेहतर हैं और इसलिए कंपनी दौड़ रही है। अब आते हैं वीडियो के लास्ट पार्ट पे, जो आई ओपनर पार्ट है, जहां पर इन्वेस्टर को बस ये लगता है कि स्टॉक चल क्यों नहीं रहा है। तो मेरे भाई ग्राउंड लेवल पर प्रैक्टिकल होकर सोचे, इस स्टॉक ने बेहतरीन रिटर्न दिया या नहीं दिया? बिल्कुल दिया। फायदा मिला चाहे जिस भी रीजन से हो, जो आया, चाहे एंटी चाइना हो, आत्मनिर्भर प्ला, प्लान हो, पीएलआई स्कीम हो, मिला, बिल्कुल मिला। अब मार्केट क्या है, हमेशा दूर की सोचता है और उस दूर की सोच के कारण स्टॉक ने रिटर्न बहुत पहले से ही देने शुरू कर दिए। अब आगे भी देगा लेकिन टाइम लगेगा, क्योंकि ऑलरेडी इसने एक जर्नी तय कर दी है, एक दूरी तय कर दी है। अब ये ग्राउंड लेवल पर उसके नेक्स्ट चीजों को देखेगा तभी वो आगे बढ़ेगा। इसका एग्जाम्पल देता हूं रिलायंस। रिलायंस क्या हुआ, जैसे जैसे रिलायंस नेट डेट फ्री हुआ, अपने स्टेक बेचना चालू हुआ, राजधानी रॉकेट बन गया। लेकिन रॉकेट बनने के बाद क्या वो सिर्फ रॉकेट बन के आसमान में घुस गया? बिल्कुल नहीं। वो रॉकेट बनने के बाद फिर वापस से साइडवेज हो गया। क्यों? क्योंकि मार्केट को था अब तुम ग्राउंड लेवल पे करो, तब हम नेक्स्ट लेवल की रैली दिखाएंगे। तो सेम डिक्सन के साथ है। ये चीज़ मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ये कहानी सिर्फ डिक्सन की नहीं है मेरे दोस्त, ये कहानी हर शेयर की है, जहाँ पे आप लोग अच्छे अच्छे पोर्टफोलियो से अपने शेयर सिर्फ इसलिए बेच देते हो कि चल नहीं रहा है, चल नहीं रहा है, चल नहीं रहा है, परेशान हो जाते हो।
जबकि रात के साढ़े आठ बजे के शो में भी इसके स्प्लिट के बाद में जब ये नीचे गिरा था 3500 का लेवल हमने आपके साथ दिया था, चार्ट आपके सामने दिख रहा है। उसके बाद 3500 से भी 4248 का हाई मारा है, 4320 का हाई मारा है और अब अराउंड 4000 के पास चल रहा है, जिसमें 3800 का सपोर्ट है। बट ये सब स्विंग की कहानी है। अगर आप इन्वेस्टर हैं, एक ट्रू इन्वेस्टर हैं, झूठे वाले इन्वेस्टर नहीं है, तो मेरे भाई डिक्सन एक बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन अगर आपके दिमाग में ये है कि बस चलता जाए चलता जाए चल, तो ऐसा नहीं होता है। इस सोच को जितनी जल्दी बदलिएगा आपके पोर्टफोलियो में अच्छे शेयर लॉन्ग टाइम सर्वाइव कर पाएंगे, वरना सिर्फ इसी टेंशन में आप अच्छे अच्छे शेयर को निकाल दीजिएगा और आपकी परेशानी होगी। आप सिर्फ एक अपनी सोच से बताइए कि इस तरह की सोच के कारण कितनी बार आपको परेशानी झेलनी पड़ी है और अच्छे अच्छे स्टॉक आपके पोर्टफोलियो से निकल गए हैं। कौन सा ऐसा शेयर है जिसकी आज भी गलानी है कि मैंने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी बेवकूफ़ी की इस शेयर को निकाल के, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो पसंद आई हो, कोशिश पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और प्यार देना मत भूलिएगा। Thank you so much.